Assalamualaikum students, how are you? I hope you will be fine. Students, I am Muhammad Sarwar, I am English teacher. Students, मैं आपको english grammar के मुतल्लिक बताऊंगा, जिसमें आपको tenses, passive voice, direct indirect, parts of speech, essay writing, report writing, precis writing के मुतल्लिक बताया जाएगा। और इसके साथ साथ स्टूडेंट्स आपको नाइन्थ क्लास की इंग्लिश बुक, टेंथ क्लास की English book, first year, second year और बीएस की इंग्लिश बुक पढ़ाई जाएगी। तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में मैं आपको tense के मतलब बताऊंगा कि tense कौन सी ज़बान का लफ्ज़ है, tense का मतलब क्या है और tense की कितनी इकसाम है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं कि tense जो है लतीनी ज़बान के लफ्ज़ टिम्पस से निकला है। Tense लतीनी ज़बान के लफ्ज़ टिम्पस से निकला है, जिसका मतलब है टाइम। जिसका मतलब क्या है? टाइम। स्टूडेंट्स, जिसका मतलब क्या है? टाइम। टाइम की तीन इकसाम हैं, present, past, future. Present, past और फ्यूचर। तो स्टूडेंट्स, अमूमन हम सुनते हैं कि बारह tense हैं, बारह tense नहीं हैं बल्कि तीन ही tenses हैं। आगे इनकी चार चार ब्रांचेज हैं, जिसकी वजह से अमूमन लोग कहते हैं tenses बारह हैं। तो स्टूडेंट्स, tense जो हैं वो तीन हैं, सिर्फ तीन tense हैं और इनकी आगे चार चार ब्रांचेज हैं, चार चार शाखें हैं, जिनकी वजह से लोग अमूमन कहते हैं बारह tense हैं। तो आइए हम इनकी शाखें जो हैं वो रीड करते हैं कि प्रेजेंट की चार शाखें कौन सी हैं, पास्ट की कौन सी हैं और फ्यूचर की कौन सी हैं। तो प्रेजेंट की चार शाखें हैं, present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous. और इसी तरह स्टूडेंट्स पास्ट की चार शाखें हैं, past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous. और इसी तरह फ्यूचर की, future indefinite, future continuous, future perfect, future perfect continuous. तो स्टूडेंट्स, आपने ये आज वाले लेक्चर में ये याद करना है कि tense कौन सी ज़बान का लफ्ज़ है, tense की कितनी इकसाम है और tense कौन सी ज़बान के लफ्ज़ से निकला है। तो स्टूडेंट्स, ये, ये तीन tenses हैं और इनकी चार चार ब्रांचेज हैं। ये आपने अच्छी तरह ज़हन नशीन करना है और याद भी करना है। तो आपने मेरा चैनल जो है वो सब्सक्राइब करना है और आने वाली हर वीडियो जो है आपने देखनी है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि present indefinite tense क्या है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको present indefinite tense पढ़ाया जाएगा। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया। ओके, अल्लाह हाफिज़।